नमस्कार दोस्तों, मैं वैद्य सोनवीर सिंह अपने चैनल वैध किंग में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी मैं आपके लिए बहुत ही शानदार वीडियो लेके आया हूं, जिसके माध्यम से आप पुराने से पुराने घाव को बड़ी आसानी से ठीक कर सकते हैं घर बैठे। तो दोस्तों चलो वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों जैसे कि आपके कट जाता है, ब्लीडिंग उस समय नहीं रुक रही है और आपके यहाँ से हॉस्पिटल काफ़ी दूर है, डॉक्टर काफ़ी दूर है, आप खेतों में काम कर रहे हो या फिर आप बहुत ही रूरल एरिया में हो जहाँ पर डॉक्टरों की सुविधा नहीं होती है, तो दोस्तों उस जगह पर आपको करना क्या है कि जैसे ही कट जाता है तो उस जगह पर हल्दी लें, एक दो चम्मच हल्दी लें और उसमें भर के तब तक दवाई रखें जब तक ब्लड आपका बंद न हो। तो दोस्तों ऐसा करने से कुछ ही क्षण में ब्लीडिंग आपकी रुक जाएगी। इसके बाद आपको अपने नज़दीकी हॉस्पिटल या डॉक्टर से ट्रीटमेंट करा लेना है। यदि दोस्तों किसी किसी का क्या होता है कि हॉस्पिटल और डॉक्टरों के भी चक्कर लगा रहे हैं लेकिन घाव काफ़ी पुराना हो चुका है और ठीक होने का नाम नहीं ले रहा है, तो दोस्तों उस कंडीशन में आपको करना क्या है कि जो घाव होता है उसे कॉटन रुई जो होती है उसकी मदद से पहले तो उसको पानी से साफ़ करें घाव को अच्छी तरह। अगर डिटॉल वगैरह फिटकरी वगैरह से साफ़ कर सकते हैं या लोशन आते हैं बहुत सारे, उनसे भी साफ़ करते हैं। मैं यहाँ पर सजेस्ट करूँगा जो पानी होता है, आप ताज़ा पानी ताज़ा पानी लें, उसको अच्छे से साफ़ करें कॉटन से। और दोस्तों उस पर जो छुनछुना होता है, आपने देखा होगा पुराने ज़माने में जो हमारे बुज़ुर्ग लोग होते थे वो छुनछुना किस तरीके से बनाते थे। करना क्या है उसमें छुनछुना बनाने के लिए कुछ ज़्यादा प्रयोग नहीं करना होता है। एक बहुत ही सरल तरीके से मैं आपको बता देता हूँ कि तवा एकदम साफ़ होना चाहिए। अगर साफ़ ना हो तो उसको आप दोबारा से साफ़ करके और रसोई में जो गैस होती है उस पर रख दें। और दोस्तों उसको गर्म होने दें। गर्म होने के बाद चम्मच उसमें घी डाल देना है। घी प्योर देसी होना चाहिए। और दोस्तों उसमें क्या है कि जो कॉटन है, जितना आपका घाव है उसी के हिसाब से आपको कॉटन रुई में भिगो करके निचोड़ देनी है, ऐसे हत्ती से निचोड़ देनी है चौड़ी करके। और फिर वही चौड़ाई से उस पर जो हल्दी होती है, आ रहा हूँ जैसे आपका छुनछुना बन के तैयार हो गया है और दो चम्मच घी लिया और एक चम्मच हल्दी आपने उसमें मिक्स करके और उस रुई को उस पर रख दें। और दोस्तों जैसे ही रुई जो है पी लेगी उसको, और उसके बाद आपको गुनगुना सा होने पर उस घाव पर बांध दें। ऐसा आपको दोस्तों दिन में दो बार लगातार करते रहें। तीन से चार दिन में आपका घाव सूख करके एकदम ठीक हो जाएगा। दोस्तों ये तो बहुत ही आजमाया हुआ नुस्खा और बहुत ही कारगर नुस्खा है। जो लोग इस वीडियो के माध्यम से उन्हें काफ़ी आराम मिला है। तो मैं यही कहूँगा कि जो लोग कटे फटे घाव से परेशान हैं, घाव ठीक नहीं हो पा रहा है, तो ये वीडियो उन तक शेयर करें जिसके माध्यम से वो छुनछुना बना सकें। और जो छुनछुना यानी हल्दी का छौंक जो होता है उसको बनाने का बहुत सरल तरीका मैंने आपको बता दिया है। इसके माध्यम से बहुत से लोगों को आराम मिल सकता है और ठीक हो सकते हैं। दोस्तों, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताएं। मैं अपनी वीडियो को यहीं विराम देता हूं। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि आपको अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो दोस्तों, सभी साथ में बोलेंगे ओम नमः शिवाय, जय भोलेनाथ। भोलेनाथ सदैव आप लोगों पर कृपा बनाए रखें। जय प्रकृति माता की।